Hello guys, नमस्कार। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल ऑल इन वन और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप अपना IRCTC अकाउंट का आईडी और Password सब कुछ भूल गए हैं तो आप उसे कैसे रिकवर करेंगे। तो चलिए हम वीडियो को फटाफट से शुरू कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन या फिर अपने लैपटॉप में IRCTC का वेबसाइट या फिर आप IRCTC एप्लीकेशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अपने फ़ोन में IRCTC एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो एप्लीकेशन है IRCTC का, उससे ओपन कर लेना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ओपन कर दिया है और यहाँ पे कुछ इस तरीके से अलर्ट आएगा, आपको यहाँ पे ओके करना है। फिर आपके सामने इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेन फ्लाइट्स वगैरह आपका लिखा हुआ रहेगा। तो अपने अकाउंट को रिकवर करने के लिए आपको जो यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन है, इस लॉगिन पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक कर लेने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से आपको यूजर नेम के बारे में पूछा जाएगा और नीचे Password को। चूँकि अभी आपको ना ही user ID पता है और ना ही Password पता है, तो हम रिकवर करना सीख रहे हैं। तो यहाँ पे नीचे आपको दिख जाएगा फॉरगॉट अकाउंट डिटेल का ऑप्शन। तो आपको इसी फॉरगॉट अकाउंट डिटेल पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो नीचे आप देखेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दिया हुआ है enter IRCTC user name, email ID और मोबाइल नंबर। तो आपने जो IRCTC अकाउंट बनाते टाइम अपना जीमेल आईडी या फिर आप अपना फ़ोन नंबर उस IRCTC अकाउंट में इंटर किए थे, उसी ईमेल नंबर या फिर मोबाइल नंबर को आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो या फिर आपको मोबाइल नंबर या तो ईमेल आईडी याद होगा ही, आप दोनों में से किसी को यहाँ पे इंटर कर दें। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल मोबाइल नंबर से रिकवर कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर टाइप कर दे रहा हूँ। फ़ोन नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पे आपको कैप्चा इंटर करना है। इतना कर देने के बाद आपको यहाँ पे नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, आपके फ़ोन नंबर पे आपका जो मोबाइल नंबर रजिस्टर था उस पे आपका user ID और एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैसेज में आ चुका है IRCTC से। यहाँ पे मेरे अकाउंट का नाम और ओटीपी आ चुका है। आप यहाँ पे अकाउंट देख सकते हैं। तो गाइज मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ। यहाँ पे कॉमन एक मिस्टेक है जो अक्सर लोग कर देते हैं। जो आपके फ़ोन में अभी ओटीपी आया है और आपका user ID आया है, तो लोग यहाँ पे करते क्या हैं, सिर्फ यहाँ पे इंटर ओटीपी में ओटीपी डाल करके अपना नया Password बनाते हैं और कैप्चा फिल करते हैं और यहाँ सबमिट पे क्लिक करते हैं, तो ये सबमिट नहीं होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं enter your IRCTC user name received in SMS of register mobile number, यानी कि आपके मोबाइल नंबर पे जो रजिस्टर user ID भेजा है वो भी यहाँ पे आपको फिल करना है। लेकिन इस तरीके से आप ध्यान से अगर नहीं देखेंगे तो आपको लगेगा कि सिर्फ यहाँ पे ओटीपी फिल करने के लिए बोला जा रहा है, तो ऐसा नहीं है। आपको ये जो है लिखा हुआ इसको आपको डिलीट करना होगा पहले से जो लिखा हुआ है, एंड उसके बाद आपको अपना user ID यहाँ पे टाइप करना है एंड उसके बाद आपको एक नया Password बनाना है।
नया Password आप अपने हिसाब से कुछ भी बना सकते हैं। वही Password आपको नीचे भी कंफर्म करना है। इतना करने के बाद जो यहाँ पे कैप्चा है आपको कैप्चा फिल करना है एंड उसके बाद नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस सबमिट पे क्लिक करना है। सॉरी, यहाँ पे मैंने ओटीपी फिल करना भूल गया। सब कुछ फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ जाएगा, your password change successfully, please keep your password safe for future use. तो हम यहाँ से इसे ओके करते हैं एंड उसके बाद फिर से आप चले जाएंगे साइन इन पेज पे।
तो गाइज अब आपके पास user ID और Password अवेलेबल है, तो आप user ID वाले बॉक्स में अपना user ID और Password वाले बॉक्स में Password और कैप्चा वाले बॉक्स में कैप्चा फिल करके आगे बढ़ें। फिर जिस तरीके से आपको पहली बार साइन इन करते टाइम आपका ईमेल आईडी और आपका फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन किया गया था, सेम वही प्रोसेस यहाँ पे रिपीट होगा। एंड उसके बाद आपको चार डिजिट का जो पिन है, पिन बनाना पड़ेगा, जैसा आपने पहली बार साइन इन करने वक्त किया था। अगर आपको इससे आगे साइन इन करने में दिक्कत हो रहा है तो मेरा एक वीडियो IRCTC पे अकाउंट कैसे बनाए, जिसका लिंक अभी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में, ऊपर आई बटन में और इस वीडियो के लास्ट में एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। आप वहां से जाके देख सकते हैं, फिर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। एंड इसके अलावा मेरे चैनल पर आपको IRCTC से रिलेटेड टिकट कैसे बुक करें, अपने टिकट का स्टेटस कैसे चेक करें, टिकट कैंसिल कैसे करें, फिर अपने कैंसिलेशन टिकट का रिफंड अपने अकाउंट में कैसे पाए, इन सब के ऊपर वीडियो बना हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन, ऊपर आई बटन और लास्ट में एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।